हे वंडरफुल पीपल, कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे और आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज हम जो टॉपिक करने जा रहे हैं that is international awards in science, literature and sports. ठीक है, ये जो आपका टॉपिक बचा था Junior Assistant का, इसको हम कंप्लीट करेंगे आज। तो चलिए, सबसे पहला जो अवार्ड है that is the International Booker Prize. ठीक है, जिसको पहले क्या कहा जाता था, मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज़ कहा जाता था। और ये एक लिटरेरी अवार्ड है जो कि कहाँ पे, यूके में होस्ट किया जाता है। क्या है ये? लिटरेरी अवार्ड है और ये यूके में होस्ट किया जाता है। और एनुअली हर साल ये उस बुक को या उस नॉवल को मिलता है जो कि इंग्लिश में ट्रांसलेट हो और कहाँ पे पब्लिश हुई हो, यूके या आयरलैंड में। ठीक है, और कहीं पब्लिश होगी तो ये अवार्ड नहीं मिलेगा, उसके लिए एलिजिबल नहीं होगा। मगर जो नॉवल या जो बुक इंग्लिश में है और पब्लिश हुई है यूके या आयरलैंड में, उसको ये अवार्ड मिल सकता है। 2022 के विनर की बात करें, ये मैंने क्यों लिखा है क्योंकि अभी तो 2023 चल रहा है, बिकॉज 2022 में इंडिया की एक बुक है, हिंदी नॉवल है, टॉम्ब ऑफ सैंड, गीतांजलि श्री की, उनको ये जो है अवार्ड मिला था। वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बार ये क्वेश्चन में पूछा भी गया है और हो सकता है ये एग्जाम में पूछा भी जाए। सो टॉम्ब ऑफ सैंड जो कि पहली हिंदी नॉवल है, उसको ये बुकर प्राइज़ मिला था, जिसकी ऑथर गीतांजलि श्री है और इसको ट्रांसलेट किया था इंग्लिश में बाय डेजी रॉकवेल, याद रखिएगा। और 2023 के विनर भी अभी हम देख लेते हैं। 2023 के विनर जो है वो ऑथर हैं जॉर्जी गोस्पोडोनीव नोव, और जो बल्गेरियन राइटर है और उसके ट्रांसलेटर जो रही हैं वो है एंजेला रोडल। और किस बुक के लिए मिला है, किस नॉवल के लिए मिला है, that is the Time Shelter. ये दोनों की तस्वीर आप यहाँ पे देख सकते हो, टाइम शेल्टर के लिए इनको ये बुकर प्राइज़ मिला है। नेक्स्ट बात करते हैं वर्ल्ड फूड प्राइज़ की। ठीक है, वर्ल्ड फूड प्राइज़, देखो फूड के रिलेटेड ही कोई प्राइज़ होगा तो ये कुछ किसको दिया जाता है, ये उन इंडिविजुअल को दिया जाता है जो कि इम्प्रूव करते हैं क्वालिटी, क्वांटिटी और availability of the food in the world. ठीक है, जो भी खाने में बेहतरी की ओर लेके जाते हैं, उसकी खाने की क्वालिटी को इंक्रीज़ करते हैं, क्वांटिटी को इंक्रीज़ करते हैं, तो और खाने की जो उपलब्धता है वर्ल्ड में, पूरी दुनिया में, उसको बढ़ाते हैं, तो उनको ये वर्ल्ड फूड प्राइज़ दिया जाता है, जो कि इस्टेब्लिश हुआ था 1986 में और पहली बार ये अवार्ड दिया गया था 1987 में। और 2023 के विनर, बिकॉज करंट अफेयर में से ये क्वेश्चन आ सकता है, तो 2023 के विनर जो है वो है हेडी कुहन, जो कि यूएसए के हैं और उनको मिला है फॉर हर फार्मर। ठीक है, ये लेडी है Heidi Kuhn for her farmer focus development model. ठीक है, इन्होंने एक फार्मर फोकस डेवलपमेंट मॉडल बनाया है जो कि रिविटलाइज करता है फार्मलैंड को, फूड सिक्योरिटी को एंड लाइवलीहुड को and resilience after devastating conflict. ठीक है, तो एक फार्मर्स के ऊपर इन्होंने एक डेवलपमेंट मॉडल बनाया है, ठीक है। तो एग्रीकल्चर के रिलेटेड ही है ये, तो इनको ये वर्ल्ड फूड प्राइज़ मिला है हेडी कुहन को, जो कि यूएसए को बिलोंग करती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एबल प्राइज़ की। एबल प्राइज़ क्या है? एक नोबेल प्राइज़ की तरह ही है। देखो नोबेल प्राइज़ में मैथमेटिक्स के जो आउटस्टैंडिंग मैथमेटिशियन होते हैं उनको तो प्राइज़ नहीं मिलता, तो उसी के रिलेटेड ये प्राइज़ है एबल प्राइज़, जो कि आउटस्टैंडिंग मैथमेटिशियन को दिया जाता है, ठीक है। और इसका जो नाम है वो पड़ा है एक Norwegian mathematician Niels Henrik Abel, उनके नाम पे ये एबल प्राइज़ का नाम पड़ा है, जो कि इस्टेब्लिश हुआ था 23 अगस्त 2001 में और पहली बार अवार्ड किया गया था 2003 में, ठीक है। और 2023 के विनर जो हैं that is Luis Caffarelli. Luis Caffarelli is the winner of Abel prize of 2023। Next हम बात करते हैं रमन मैग्सेसे अवार्ड की। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसमें से क्वेश्चन आने का चांस हो जाता है आपका। Often called the Nobel prize of Asia, ठीक है। तो इसको एशिया का नोबेल प्राइज़ भी कहा जाता है, इतना इंपॉर्टेंट है ये। और ये किसके लिए अवार्ड किया जाता है, किन किन लोगों को दिया जा सकता है, और outstanding contribution in the government service, जो गवर्नमेंट सर्विस में बड़ी एक एक्सेप्शनल सर्विस करें, पब्लिक सर्विस करें, कम्युनिटी लीडरशिप में सर्विस करें, जर्नलिज्म में, लिटरेचर में या क्रिएटिव कम्युनिकेशन आर्ट्स में, पीस में और international understanding and emergent leadership में, तो ये अवार्ड उन लोगों को दिया जाता है, ठीक है। और कंट्री जो इस अवार्ड को देती है दैट इज़ द फिलीपींस, और फर्स्ट ये अवार्ड जो दिया गया था दैट इज़ इन 1958। और इनका जो नाम पड़ा है वो पड़ा है जो सेवेंथ प्रेसिडेंट थे रिपब्लिक ऑफ फिलीपींस के रमन मैग्सेसे, उनके नाम पे ये अवार्ड का नाम पड़ा है, ओके। और इस बार का जो अवार्डी हैं इंडिया के भी हैं एक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये इंडिया के जो हैं वो तो आपने याद रखने ही हैं, that is doctor Ravi Kannan R. Doctor Ravi Kannan R India के हैं और इनको किसके लिए मिला है? Strong devotion to his medical profession, focusing on what medicine is truly for, pro health and public centre treatment, ठीक है। और बांग्लादेश के भी एक इंडिविजुअल हैं जिनको कोरवी राक्षांत, ठीक है, कोरवी राक्षांत उनका नाम है, और उनको भी ये जो है रमन मैग्सेसे अवार्ड मिला है for developing inclusive education for the under privilege children in the Bangladesh, okay. और तिमोर लेस्टे की अगर हम बात करें, इनके भी एक इंसान को ये मिला है that is Eugenio Lemos for notable contribution to how young Timorese views nature and their surrounding. And then Philippines के एक पर्सन है that is Miriam Coronel Ferrer for unwavering belief in the transformative transformative power of non violent strategies in peace building, ठीक है। तो ये चार जो नाम है वो याद रखिएगा और इंडिया का नहीं भूलिएगा, डॉक्टर रवि कन्नन आर, बहुत बार एग्जाम में रमन मैग्सेसे अवार्ड में से क्वेश्चन आ जाते हैं।
नेक्स्ट बात करते हैं हम नोबेल प्राइज़ की। 2023 के तो अभी नहीं मिले हैं, मगर 2022 के जो मिले हैं वो हम डिस्कस कर लेते हैं। Awarded for contribution that have conferred the greatest benefit to humankind in the area of physics, chemistry, physiology और मेडिसिन, लिटरेचर, इकोनॉमिक्स और पीस। इन सारी जो फील्ड्स हैं यहाँ पे नोबेल प्राइज़ दिया जाता है और जो कंट्री अवार्ड करती है Nobel prize that is the Sweden. ये JKSSB के एग्जाम में भी एक बारी क्वेश्चन आया था। जो नोबेल प्राइज़ देती है कंट्री उसका नाम है स्वीडन, मगर याद रखिएगा नोबेल पीस प्राइज़ जो है वो स्वीडन नहीं देती है, वो देती है नॉर्वे। सिर्फ एक नोबेल पीस प्राइज़ ही है जो स्वीडन नहीं देती है, वो जो कंट्री देती है that is the Norway. Okay, और ये पहली बार जो अवार्ड किया गया था 1901 में। और आप मुझे बताइएगा इकोनॉमिक्स शुरू से स्टार्टिंग से ये प्राइज़ नहीं दिया जा रहा है, ये बाद में स्टार्ट हुआ था। कौन सी ईयर में इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज़ दिया जाने लगा था, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, क्योंकि अभी बोर्ड है कि JKSSB के एग्जाम आने वाले हैं तो वहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा गया था एक बार और आपको पता होना चाहिए। ये मैंने इसलिए नहीं लिखा ताकि आपको याद रहे कि इकोनॉमिक्स में पहली बार नोबेल प्राइज़ कब दिया गया था, ठीक है। सो अब अवार्डीज़ की बात कर लेते हैं, किस किस को मिला है। फिजियोलॉजी और मेडिसिन की बात करते हैं तो ये अवार्ड के विनर थे Svante Paabo, okay, for the discovery of genetic identity of humankind's earliest ancestor and opening a new window on the human evolution, ठीक है। ह्यूमन एवोल्यूशन के ऊपर इनको कहीं ना कहीं ये फिजियोलॉजी और मेडिसिन पे नोबेल प्राइज़ मिला है। और फिजिक्स की अगर हम बात करें तो ये मिला है एरियन एस्पेक्ट को, जॉन क्लोजर को, एंटोन जिलिंगर को for conducting experiment in quantum mechanics, ठीक है। क्वांटम मैकेनिक्स में that laid the ground work for rapidly developing new application in computing and cryptography. याद रखिएगा क्वांटम मैकेनिक्स और थोड़े थोड़े की वर्ड्स याद रखिएगा, कंप्यूटिंग एंड क्रिप्टोग्राफी ग्राफी में याद रखिएगा, फिजिक्स में मिला है। और केमिस्ट्री का किस तरह से याद रखेंगे, देखो मोर्टिन बैरी की मोर्टिन बर्तन में रख दो, तो केमिस्ट्री में बैरी की मोर्टिन बर्तन में रख दो, तो कैरोलिन बर्टोजी, मोर्टिन मेल्डल और बैरी शार्पलेस केमिस्ट्री में मिला है। और किसके लिए मिला है, क्लिक केमिस्ट्री के लिए और बायो। सो अगर हम लिटरेचर की बात करें तो लिटरेचर में एनी एर्नॉक्स को ये नोबेल प्राइज़ मिला है। नेक्स्ट बात करते हैं नोबेल पीस प्राइज़ की। नोबेल पीस प्राइज़ मिला है Ales Bialiatski, Bialiatski, the Russian Human Right Organization Memorial and the Ukrainian Human Right Organization Centre for Civil Liberties को, ठीक है। और इकोनॉमिक साइंसेस की अगर हम बात करें तो ये मिला है बेन बर्नानके, डोगलस डायमंड और फिलिप डिब डिबविक, ठीक है, for research on banks and financial crisis, उनके लिए ये इसको मिला है, ठीक है। तो ये थी आज का लेक्चर, I hope आपको समझ आया होगा। और इसका जो एमसीक्यू सेशन होगा वो आपको मेरे चैनल पे मिलेगा, लेट्स लर्न टुगेदर पे। आप यूट्यूब पे सर्च करोगे आपको मिल जाएगा वहाँ पे। और भी जितने भी टॉपिक्स मैंने कराए हैं Junior Assistant के रिलेटेड, वहाँ पे इनकी एमसीक्यूज़ की Videos आपको मिल जाएंगी। बाकी आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और खुशियाँ बांटते रहिए। Bye bye, take care.